छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले की पुलिस ने एक 20 वर्षीय कुख्यात नक्सली को गिरफ्तार किया और नक्सली पंडरू पडमी आईटीबीपी के दो अधिकारियों सहित सात सुरक्षाकर्मियों की हत्या करने में शामिल रहा है। और वहीं पद्मी को जिले की अदालत में पेश किया गया, जहां से न्यायिक हिरासत में उसे भेज दिया गया। और वहीं नारायणपुर एसपी गिरिजा शंकर जायसवाल ने बताया कि पद्मी नक्सलियों के अमदई घाटी क्षेत्र समिति के सचिव सुरेश सलाम का सहयोगी भी रहा है और सूचना मिली थी कि वह तोयमाता गांव में मौजूद है और यहां पाली बरसूर सड़क पर हो रहे काम में नुकसान पहुंचाने वाला है और पुलिस की एक टीम ने जाल बिछाकर उसे पकड़ लिया। और पिछले साल 20 अगस्त को नारायणपुर के कड़े माता गांव में हुए नक्सली हमले में पद्मी प्रमुख रूप से शामिल था और हमले में आईटीबीपी के सुधाकर शिंदे और असिस्टेंट एसआई गुरुमुख सिंह शहीद हो गए थे। और उस वक्त नक्सलियों ने ए के फोर्टी सेवन राइफल और एक मैगजीन, एक बुलेट प्रूफ जैकेट लूट ली थी। मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए राज्य शासन ने गणतंत्र दिवस आयोजन के लिए आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए हैं और वहीं गणतंत्र दिवस पर होने वाली परेड का आयोजन सिर्फ जिला मुख्यालय में ही किया जाएगा। और पिछले साल भी कोरोना संक्रमण के चलते परेड का आयोजन केवल जिला मुख्यालय में ही किया गया था। और वहीं आपको बता दें कि अब कोरोना के चलते इस पर फैसला लिया गया है। और वहीं छतरपुर जिले में एक तीन साल की बच्ची छत से गिरकर घायल हो गई और जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया। और मामला नौगांव थाना क्षेत्र के ग्राम टुड्डर का है, जहां ब्रिज गोपाल की तीन वर्षीय बेटी नैन्सी पाल छत से खेलते समय गिर गई। और जानकारी के अनुसार बच्ची बिना रेलिंग की छत पर खेल रही थी और माता-पिता पास में ही चारे की खटाई पर काम कर रहे थे और वहीं खेलते खेलते बच्ची का ध्यान नहीं रहा और वो छत से सीधा जमीन पर आ गिरी और हादसे में बच्ची के हाथ और पैरों में चोटें आई हैं। और घटना के बाद परिजन उसे गंभीर हालत में जिला अस्पताल लाए, जहां डॉक्टरों ने उसका सिटी स्कैन कराया और बच्ची का इलाज अभी जारी है। और वहीं छतरपुर जिले में एक किराना दुकान में भीषण आग लगी और मामला गढ़ीमलहरा थाना क्षेत्र के ग्राम निवाड़ी का है, जहाँ ब्रज किशोर चौरसिया की किराना दुकान में भीषण आग लगी और दुकान का सारा सामान जलकर खाक हो गया और वहीं आगजनी की घटना में किराना दुकानदार को लाखों का नुकसान हुआ। हालाँकि किसी के हताहत होने की खबर नहीं आई है और वहीं जानकारी के अनुसार दुकान संचालक किराने की दुकान में खुला पेट्रोल बेचा करता था, जिसके चलते आग लग गई और भीषण हादसा हो गया। और आग इतनी विकराल थी कि दुकानदार के घर में रखे गैस सिलेंडर में भी ब्लास्ट हो गया और सिलेंडर में ब्लास्ट होने से एक तेज धमाका भी हुआ, जिससे लोगों में दहशत फैल गई। और धमाका इतना जोरदार था कि लोग अपना घर छोड़कर बाहर निकल आए। और घटना की जानकारी मिलने के बाद गढ़ी मलहरा पुलिस मौके पर पहुँची और बचाव कार्य करने में जुटी और वहीं स्थिति को काबू में किया गया। और आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की तीन गाड़ियाँ मौके पर मौजूद थीं और करीब एक घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका और हादसे में दुकान में रखा करीब तीन से चार लाख का सामान जलकर खाक हो गया। छत्तीसगढ़ में रविवार को कोरोना संक्रमण के 3,841 नए मामले सामने आए और इसके साथ ही साथ यहां कोरोना के कुल मामलों की संख्या बढ़कर दस लाख पिचानवे हजार सात सौ नौ हो गई है और वहीं रविवार को 11 लोगों की कोरोना के चलते मौत हो गई और वहीं यहां तक मरने वालों की संख्या बढ़कर तेरह हजार सात सौ सत्ताईस हो गई है। और उन्होंने कहा कि रविवार को राज्य में सकारात्मक दर सौ परीक्षणों पर चौदह प्रतिशत रही और उन्होंने कहा कि छियानवे लोगों को अस्पतालों से छुट्टी दे दी गई और इसके साथ ही अब तक ठीक होने वालों की कुल संख्या दस लाख उनचास हजार नौ सौ बावन हो गई और इसके अलावा रविवार को दो हजार नौ सौ पच्चीस लोगों ने होम आइसोलेशन की अवधि पूरी कर ली और फिलहाल राज्य में कोरोना संक्रमण के इकतीस हजार नौ सौ नब्बे सक्रिय मामले और उन्होंने कहा कि रायपुर जिले में कोरोना संक्रमण के 1018 नए मामले मिलने के साथ ही यहां कुल मामलों की संख्या एक लाख चौरासी हजार अड़तीस हो गई और इनमें तीन हजार एक सौ अठहत्तर मौतें भी शामिल हैं और जिले में अभी आठ हजार दो सौ बारह सक्रिय मामले और वहीं दुर्ग में 790 मामले सामने आए और इसके बाद रायगढ़ जिले में दो सौ इक्यानवे, बिलासपुर जिले में 250, बस्तर जिले में दो सौ उनचालीस, जशपुर जिले में एक सौ चौंसठ और राजनांदगांव में 142 मामले सामने आए हैं।